So good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। एंड लेट्स डिस्कस आज के जो टॉपिक्स हैं, काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स हैं। पहले मॉर्निंग में आपको फाइव एम सीरीज रहती है और उसके बाद हम लोग the Hindu का डिस्कशन करते हैं। तो इस पर काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स आज कल भी बहुत आए थे, आज भी बहुत आए थे। फिर उसको I have to record the video and then I have to upload it, थोड़ा टाइम लगता है। तो लेट्स सी आज के जो टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे सेशन के अंदर। एक तो डिस्प्लेसमेंट जो है डीआरसी के अंदर, Democratic Republic of Congo IR का टॉपिक है, मिग 21 का जो डिस्प्लेसमेंट है, AC and DC transformation science का टॉपिक है, और सिल्क वॉर्म कैकून डिफरेंट इसमें कैरेटोनॉइड और फ्लेवोनॉइड्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, ये साइंस का टॉपिक है। Then colours in tubelight science का टॉपिक है, और क्लू चेवस्क्वाय वॉल्केनो ज्योग्राफी का टॉपिक है, domestic law versus international law और इनकम टैक्स एक्ट, ये आपका पॉलिटी का टॉपिक है, this is linked with polity. India और भूटान आईआर का टॉपिक है। और फिर मैं आपको जो मेंस का क्वेश्चन है that I am going to provide. तो यहाँ पे like if you can see here, जो आज का प्रश्न है, you can see explain the impact of globalization globalization on Indian judicial system. ठीक है, इंडियन जुडिशियल सिस्टम में क्या इंपैक्ट है वो देखना है। भारतीय न्यायिक प्रणाली में वैश्वीकरण के प्रभाव की व्याख्या करें, जिस पर एक मैं पॉइंट आपको डिस्कस करूंगा। देखो जीएस पेपर वन के अंदर you have globalization and GS paper two के अंदर if you will see you have judicial system and all, वो आपको जीएस पेपर टू के अंदर आता है। तो यहाँ पे uh, अगर देखा जाए तो कई सारे जो प्रश्न हैं वो आपके जनरली फ्रेम हो सकते हैं, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगेन इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। तो आ, इसको आपको लिखना है, कैसे अपने आंसर को इवेलुएट आप करा सकते हो। Saurabh Pandey C S C app को डाउनलोड करो, और लिंक नीचे दिया हुआ है, और इस ऐप को डाउनलोड करके उसमें आपको you have to join a series with name AAKLAN Series. ठीक है, एग्रीकल्चर ऑप्शनल की क्लासेस पेपर टू की स्टार्ट हो गई हैं, अब आप जुड़ सकते हो। आज सेकंड क्लास होगी पेपर टू की, लाइव क्लासेस हैं, तो अपना ऑप्शनल भी आप पूरा कर सकते हैं। आकलन सीरीज में आप अपना आंसर को इवेलुएट करा सकते हैं, और ये टेस्ट सीरीज का हिस्सा जरूर से बने। फोर्थ टेस्ट आपका इस संडे को शेड्यूल्ड एडवांस करंट अफेयर्स का। फाइव एम सीरीज के अंदर भी मैं एडवांस करंट अफेयर्स आप लोग के लिए कवर कर रहा हूँ, और इस सीरीज के माध्यम से आप लोग टेस्ट जो है देते रहें, चीज़ें जो नहीं दिखती हैं आप आप उसको बढ़िया से कवर करते रहें। जैसे सुबह आज जो फाइव एम सीरीज़ है उसमें भी हमने अल्टीमेट टॉपिक्स जो है वो हमने डिस्कस कर रखे हैं। So let's move to the this topic. The first topic discuss करते हैं। This topic is the massive displacement in Congo. Massive displacement Congo के अंदर है, uh, ये डिस्कस करते हैं। और अफ्रीका के अंदर ये जो डेवलपमेंट है एक मैटर ऑफ कंसर्न भी है, इतना ज़्यादा जो डिस्प्लेसमेंट है। बट इस टॉपिक को समझने के लिए एक थोड़ा जोग्राफिकल कंटेक्स्ट में कुछ चीज़ें जो है वो हमें देखनी है, तो उसको देखते हैं। पहली चीज़ तो देखो, ये जो टॉपिक है आप किस किस कैटेगरी में नोट करोगे, तो ये टॉपिक आपको इंटरनेशनल रिलेशन के अंदर आपको आईआर के अंदर नोट डाउन करना है। You have to note it down under international relation. और डिस्प्लेसमेंट की बात की गई है, तो आप ये कह सकते हैं कि इंटरनल माइग्रेशन, इंटरनल माइग्रेशन ये टॉपिक भी जीएस पेपर थ्री के अंदर माइग्रेशन जैसे टॉपिक्स हैं। और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। So if you can see here, सबसे पहले हमें मैप्स, मैप के माध्यम से जगहें देख लेनी है। तो जिस जगह की हम चर्चा कर रहे हैं ये अफ्रीका है, ये हिस्सा है, और इसमें अगर आप देखोगे तो ये आपको कॉन्गो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। अब आपको आसपास के देश पता होना चाहिए, जैसे इधर ये तंजानिया है, ये बुरुंडी है, रवांडा है, ये युगांडा है, ये अंगोला है, ये कॉन्गो है। तो ये याद रखना है। जनरली ज्योग्राफी के अंदर मैपिंग के कंटेक्स्ट में ये टॉपिक्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए फ्रेम होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे again you have to understand this point कि ये जो मैपिंग है ये थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, क्योंकि जिस जगह की हम चर्चा कर रहे हैं तो उस जगह के बारे में पता होना चाहिए। अब अगर देखोगे तो यहाँ पे सेम सा एस्पेक्ट है, you have this is Democratic Republic of Congo, this is Angola, इधर जाम्बिया, तंजानिया, रवांडा, बुरुंडी, युगांडा, ये तीन देश बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे खास तौर से ये जो रवांडा है याद रखना है, अभी चर्चा करेंगे जो भी डिस्कशन है। इधर आपका साउथ सूडान लोकेटेड है, आ, ये देश आपको याद रखने हैं। आ, फिर एक मैप और देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर if you see here, यही मेंशन्ड है, यही सेम से कंट्रीज आपके मेंशन्ड है। ये आपका Democratic Republic of Republic of Congo है, ये युगांडा है, और ये रवांडा है, बुरुंडी है, तंजानिया है। काफ़ी अधिक माइग्रेशन, क्योंकि इस रीजन में बहुत अधिक कन्फ्लिक्ट है, तो माइग्रेशन जो है इधर इंटरनल डिस्प्लेसमेंट देखने को मिल रहा है। ये अंगोला है। तो ये क्या रीजंस है वो आगे हम डिस्कस करेंगे। फिर देखो फर्दर सेम मैप को देख लो यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो कुछ रीजंस जैसे जनरली मैप में पूछ लेते हैं ना, जो जगहें न्यूज़ में होते हैं, तो ये बना लेते हैं प्रश्न इससे। तो देखो ये कीवू रीजन याद रखना, South Kivu, Goma, North Kivu, ये रीजन लोकेटेड है। तो ये लोकेटेड कहाँ है? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। यहाँ लेक ऑफ तंजानिया लोकेटेड है, इधर आपका लेक ऑफ तंजानिया, इधर आपका लेक विक्टोरिया लोकेटेड है, इधर आपका you have this lake that we call it as Lake Victoria, ठीक है, you have this lake that we call it as Lake Victoria, यहाँ पे आपका लेक विक्टोरिया जो है दैट इज लोकेटेड. तो ये थोड़े से पॉइंट्स ध्यान रखने हैं। तो you have a Tanzania, South Kivu, North Kivu, और उसके बाद आपका जो है गोमा, ये सब जगहें याद रखनी है क्योंकि न्यूज़ में है। किबोहो करके एक रवांडा में जगह है, किबोहो, किबोहो, ये मैच द फॉलोइंग में आईआर में आजकल प्रश्न लोग इस तरीके से फ्रेम कर रहे हैं। ये आपका इंटरनेशनल रिलेशन से ही रिलेटेड ज्योग्राफी के प्रश्न आपके लिए फ्रेम हो रहा है, ठीक है। तो ये जगहें याद रखनी है, ये जगहें हैं, मूवमेंट भी लोगों का हो रहा है, और यहीं पे एक रिवर भी है that we call it as, ये आपका कॉन्गो रिवर है, this we call it as Congo river. यहाँ पे एक रिवर भी जो प्रेजेंट है ये कॉन्गो रिवर है, this is called as Congo river. Further देखा जाए तो यहाँ पे फिलहाल जो डेवलपमेंट हुआ है उस डेवलपमेंट के ऊपर देखते हैं क्या बात है जिस वजह से ये स्थिति आपकी जो है बनी हुई है। तो अक्टूबर 30 को यूनाइटेड नेशन जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है माइग्रेशन ने, उसने ये कहा है कि इंटरनली जो डिस्प्ले डिस्प्लेस्ड हैं डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में वो 6.9 मिलियन है। कितना बड़ा नंबर है, कितना लार्ज नंबर आप देख सकते हो कि लगभग 6.9 मिलियन। इंटरनली डिस्प्लेस डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है विद इन कंट्री, कंट्री के एक हिस्से से दूसरे हिस्से की तरफ लोग माइग्रेट करके जा रहे हैं, उसे हम इंटरनली इंटरनली डिस्प्लेस्ड बोलते हैं। मतलब they are not moving from one country to the other, rather internally displace कर एक हिस्से से दूसरे हिस्से की तरफ वो आपका मूव कर रहे हैं। अब जैसे मैंने ये शब्द आपके लिए यूज़ किया ना नॉर्थ क्यू, अब आपको पता होना चाहिए, जैसे मैप में अभी मैंने दिखाया नॉर्थ क्यू क्या से रिलेटेड, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि you have north Kivu, ये जो प्रोविंस है यहाँ पे eastern province of North Kivu में लगभग यहाँ से लगभग आपके मिलियंस पीपल जो है डिस्प्लेस हुए हैं। क्यों? बिकॉज ऑफ द कंफ्लिक्ट जो है विद द रिबेल ग्रुप जिसका नाम है M twenty three, M twenty three that is Mau movement du twenty three Mars. तो ये आपको याद रखना है कि ये क्या है, एम ट्वेंटी थ्री के साथ जो एक रिबेल ग्रुप है जिसके साथ एक प्रकार का कंफ्लिक्ट चल रहा है, जिस वजह से देयर इज दिस डिस्प्लेसमेंट. इस ये एक बड़ा फैक्टर है इस डिस्प्लेसमेंट के लिए। देन यहाँ पे कंफ्लिक्ट की अगर बात की जाए तो देखो कंफ्लिक्ट जो लिंक्ड है ये पुरानी हिस्ट्री है इसके पीछे, और मेनली अगर आप देखोगे 1994 का जिनोसाइड जो हुआ था, जहाँ पे इथनिक ग्रुप हुतू जो एक्सट्रीमिस्ट हैं उन्होंने एक मिलियन माइनॉरिटी Tutsi और जो नॉन एक्सट्रीमिस्ट हुतूज हैं उनको मार दिया था। अब आप सोचो एक मिलियन मतलब दस लाख लोगों को मार दिया था। अब यही होता है कि अगर कहीं भी आपके इंस्टीट्यूशन से स्ट्रांग नहीं है, समाज में जो वैल्यू सिस्टम नहीं है, तो दुनिया भर की जो चीज़ें हैं एक्सट्रीमिस्ट थॉट और ये सब बहुत डेवलप आपके होते चले जाएंगे। जब एक्सट्रीमिस्ट जो थॉट्स होते हैं दे कैन नॉट, आप कह सकते हैं वो कभी भी अलाउ नहीं करेंगे कि uh, एक साथ को एग्जिस्ट किया जा सके, डाइवर्सिटी को कभी वो अप्रिशिएट आपका नहीं करेंगे। तो ये देखने को जो है मिला है, लाइक 1994 की बात किया जाए। फिर जो ईस्टर्न डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो है जो कि रवांडा को बॉर्डर कर रहा है, वहाँ पे कई प्रकार की इंसर्जेंसी देखने को मिलता है, क्योंकि देखो बॉर्डर इलाके में ही आ, जो बॉर्डर इलाके होते हैं उसमें क्राइम करो और दूसरे देश में चले जाओ तो वहाँ पे जो रूल्स है और ये सब लागू नहीं होते हैं। तो ये रवांडा देश एकदम डीआरसी के पीछे भी है, और कहा भी गया कि रवांडा कुछ मदद भी कर रहा है, कई प्रकार के जो इंसर्जेंट और मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनकी मदद भी रवांडा कर रहा है। इस वजह से डीआरसी और रवांडा के बीच में काफ़ी टेंशन भी हुआ है। सो यूएन के अकॉर्डिंग बिसाइड एम ट्वेंटी थ्री लगभग एक सौ बीस इंसर्जेंट ग्रुप हैं, नॉर्थ क्यू, साउथ क्यू, इतूरी, ये कई प्रकार के जो ये प्रोविंसेस हैं, तंगानिका, ऐसे रीजन्स के अंदर बहुत सारे इंसर्जेंट ग्रुप हैं। एंड ये जो वायलेंस है, वायलेंस की अगर बात करें तो बाय सेवरल मिलिटेंट ग्रुप और टेरिटरी, नेचुरल रिसोर्सेस। अब देखो क्या होता है कि जब आपकी संस्थाएं स्ट्रांग नहीं है ना, तो ये जो एक्स्ट्रा या आप कह सकते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने का कोशिश करते हैं, ये बहुत ज़्यादा एक्टिव और प्रोमिनेंट हो जाते हैं। और ये जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं ये चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। अब वो फिर आपस में लड़ना शुरू कर देंगे, उनका ओरिजिन का बेसिस कुछ और होगा, लेकिन फिर ये आपस में जो है करना स्टार्ट करते हैं। दूसरे जो देश होते हैं जिनको रिसोर्सेज चाहिए होते हैं, वो एक दो तीन इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा या बिजनेसमैन कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा, उनको पैसा देगा और उनसे रिसोर्सेस ले लेगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो संस्थाएं हैं वो बहुत स्ट्रांग हो। किसी भी डेमोक्रेसी में जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो स्ट्रांग होना बहुत बहुत ज़रूरी है। सो टेंशन डीआरसी और रवांडा के बीच में कंटिन्यूसली आपका चलता भी जा रहा है। एंड ये कहा गया कि एक दूसरे को कहा भी जा रहा है कि मतलब कोई Tutsi को सपोर्ट कर रहा है, कोई जो एंड Hutu जो उनसे मतलब वी कैन से कि जो भी उनके ग्रुप्स हैं, इंसर्जेंट ग्रुप, मिलिटेंट ग्रुप, उसको सपोर्ट आपका किया जा रहा है। फिर further M twenty three rebel group है वो और रिसर्फेस हो रहा है, तो उसके साथ और युद्ध की स्थिति जो है वो आपकी बन रही है। Why has there been a displacement? तो पहला इसमें कहा गया इंटॉलरेंस और इंसर्जेंसी, मतलब युद्ध एक प्रकार से वहीं पे जैसे एम ट्वेंटी थ्री है, दूसरे मिलिटेंट ग्रुप्स हैं जो कि डीआरसी मतलब डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो का ही हिस्सा है, उन्होंने हथियार उठा लिया और आपस में लड़ाई चल रही है, सरकार से लड़ाई चल रही है, इसलिए डिस्प्लेस कर रहे हैं, इसलिए जो है लोग डिस्प्लेस जो है वो कर रहे हैं। एंड लगभग following the this Rwanda genocide जो 1994 का हुआ था, एंड बिकॉज ऑफ दिस फिर अपने अलग अलग खुद के एक्सट्रीमिस्ट और मिलिटेंट ग्रुप्स जो है वो बन आपके बन गए हैं। सेकेंड जो है पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है। किसी जगह पे जैसे आ, किसी पर्टिकुलर ग्रुप के लोग हैं, पर्टिकुलर कम्युनिटी एथनिक ग्रुप के लोग हैं, तो वो दूसरों को सपोर्ट नहीं करेंगे, आ, उनको मारेंगे, तो फिर उस डर से जो है वो लोग चले जाएंगे। तो इंक्लूसिव बहुत होना ज़रूरी है। इंक्लूसिव गवर्नेंस का मॉडल यही है कि जैसे मान लो कि जब आपका गवर्नेंस का प्रोसेस है उसमें आप सबको साथ लेके चल रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम साथ लेके नहीं चलेंगे, हम सोचेंगे एक सर्टेन कम्युनिटी के लिए ही है और दूसरी जो डिफरेंट आइडेंटिटी रखते हैं उन पर हम हमला कर दें या उनको उनके लिए कुछ ना करें, तो वहाँ वो रह के क्या करेंगे, तो डिस्प्लेस कर देंगे। तो political uncertainty and lack of inclusive governance is the other factor because of which लोग जो है वो आपके वहाँ से जा रहे हैं। फिर आपका रीजनल टेंशन भी है, रवांडा और डीआरसी के बीच में थोड़े बहुत फैक्टर्स में देखा, युगांडा, बुरुंडी, ये जो देश है इन पे भी आपस में कन्फ्लिक्ट रहता है। देखो सोसाइटी के अंदर या देश के अंदर अगर आपके पास डिफरेंट सेट ऑफ एक्टिविटीज़ होती हैं, डिफरेंट सेट ऑफ एक्टिविटीज़ जिसके माध्यम से देश भी आपस में कोऑर्डिनेट कोऑपरेट कर सकते हैं, रिलेशन डेवलप कर सकते हैं, कार्य कर सकते हैं, तो ठीक है। लेकिन अगर मान लो ये सब लैक करेगा तो फिर हेट्रेड और आप कह सकते हैं कि जो एक एक प्रकार का अपना ईगो सेटिस्फाई करने के लिए लड़ाई करने की जो स्थिति बनी रहती है वो रहेगा। अगर आपके पास पॉजिटिव चीज़ के लिए कोऑपरेट करने के लिए इश्यूज हैं तो आप नेगेटिव चीज़ पे नहीं जाओगे। तो ये अपना जो भी अलग अलग इथनिक ग्रुप्स हैं, जो जहाँ प्रेजेंट है, जिन देशों में प्रेजेंट है, उनकी लीडरशिप किससे किसकी तरफ इंक्लाइंड है, आपस में लड़ते भिड़ते रहे हैं और इस वजह से जो कॉमन पब्लिक है वो इधर से उधर डिस्प्लेस हो रही है। तो ये एक अफ्रीकन रीजन के अंदर ये फैक्टर। अब देखो जब ऐसा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी, अब देखो बड़े बड़े देश भी देखते रहते हैं, इनको लगता है यार ये लीडर आया है स्टेबल चीज़ें कर देगा तो हमारे हाथ से रिसोर्सेज चले जाएंगे, तो वो फिर ये जो मिलिटेंट ग्रुप होते हैं, टेररिस्ट ग्रुप होते हैं, इंसर्जेंट ग्रुप होते हैं, इनको फंडिंग कर देते हैं, जाओ डिस्टर्बेंस करो, डिस्टर्बेंस करके फिर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ला ले आते हैं। जितनी जल्दी जितना अधिक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी, दूसरे जो बड़े देश होंगे चाइना, रशिया, इनका इन्फ्लुएंस और अधिक होगा। ये कहेंगे चिंता मत करो, हमसे डील करो, हम पैसा तुमको देंगे, और प्लस वहाँ कंट्रोल भी ये लोग कर लेते हैं। तो ये एक तरीके होते हैं जिसके माध्यम से अफ्रीका के रिसोर्सेज, जैसे इन जगहों में बहुत रिसोर्सेस हैं, जिंक, कॉपर और इस टाइप की रिसोर्सेज बहुत अधिक हैं, और जो अभी डेवलपमेंट के लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए चाहिए वो सारे रिसोर्सेज इनके पास हैं। तो ये युद्ध की स्थिति जो है वो आपकी बनी रहती है। Let's move to the next, how are MiG twenty one fighters jet being phased out. तो यहाँ पे देखो ये जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन, अगर आप uh, जैसे for example you are writing about the defence aspect, तो कुछ आर्गूमेंट आप ले सकते हो। तो यहाँ पे अक्टूबर थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में मिग ट्वेंटी वन जो फाइटर जेट्स हैं uh, उसका जो स्क्वाड्रन्स है ओरियल्स करके है इंडियन एयरफोर्स का, तो उनको आपका रिप्लेस किया जाएगा। लास्ट में लास्ट नंबर 51 स्क्वाड्रन जो है उसको रिप्लेस किया गया था। अब इसमें खास तौर से अगर आप देखोगे कि इसके पीछे जो एक बड़ा फैक्टर आपका हाईलाइट किया गया है कि जो मिग ट्वेंटी वन है जो कि बहुत ही पुराना है, आप कह सकते हैं like it was inducted in 1963, supersonic speed it can achieve, काफ़ी हाई स्पीड से चल भी सकता है, बट आप देखोगे कि काफ़ी सारे माल फंक्शंस और उसकी वजह से एक्सीडेंट्स भी होते हैं। तो ये लाइट कॉम्बैट जो एयरक्राफ्ट L C M K one एक जो है इसको रिप्लेस करेगा। और भी जो indigenous L C A Tejas develop करना और जो हमारे खुद के डेवलप्ड आप कह सकते हैं कि इंडिजिनस लेवल पे एयर एयरक्राफ्ट्स हैं, तो उनको हम यूज़ करेंगे। मिग ट्वेंटी वन को हम रिप्लेस कर रहे हैं धीरे धीरे, तो इससे फिर रशिया पे डिपेंडेंसी भी थोड़ा रिड्यूस होगी। नेक्स्ट देखते हैं understanding the fundamentals of how electricity is transmitted. अब आपको लगेगा यार ये सब पढ़ने से क्या मतलब है, इंपॉर्टेंट है ये सब चीज़ें पढ़ना जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। द रीज़न बीइंग, इसके पीछे एक बड़ा फैक्टर रहता है कि ऐसे जो टॉपिक्स होते हैं, these topics basically can be asked in prelims. Mains में तो देखो कोई चांस नहीं होता है, तो ये आप प्रीलिम्स वाले रजिस्टर में आप नोट कर लो, ठीक है। इसमें आपको पहली चीज़ जानना है कुछ points, that the transmission aspect, एक तो ट्रांसमिशन पार्ट आप हमें जानना है, और ट्रांसफार्मर क्या होता है वो जानना है, AC DC के बीच में बेसिक थोड़ा सा डिफरेंस है वो जानना है। ये तीन चार चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। प्रीलिम्स वाले रजिस्टर में इस चीज़ को नोट करना क्योंकि इसमें मेंस का कोई प्रश्न नहीं बनेगा। Again I am requesting each of you कि फाइव एम सीरीज को प्लीज़ मिस ना करें। Uh, मैं कल आज भी सेशन आपके लिए अपलोडेड है, आप देखोगे बहुत इंपॉर्टेंट और ultimate topic different different newspapers में मैं डाल रहा हूँ। चौबीस की तैयारी कर रहे हो, प्लीज़ मिस नहीं करना है। अगेन आई एम रिपीटिंग, बाद में शॉर्टकट ढूंढोगे है ना, वो आपके ऊपर है। Although I will continue this thing, जो भी सीरियस लोग हैं उसको करते रहें, ये यूट्यूब में ही चल रहा है, ठीक है। फाइव एम सीरीज आपकी चलती रहेगी अब। तो दूसरा ये है, और प्लस वो जो आपका टेस्ट सीरीज़ वाला पार्ट है उसका भी अगर आप हिस्सा नहीं बने तो वो भी हिस्सा बन लेना। उसके लिए Saurabh Pandey C S E app जो है डाउनलोड करना, इस संडे को टेस्ट आपका होगा। चलो यहाँ पे देखोगे जनरली अगर आप इलेक्ट्रिसिटी के ट्रांसमिशन की देखोगे तो जैसे मान लो यहाँ पे एक कोई पावर प्लांट है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, फिर आपके पास ये ट्रांसमिशन लाइंस होती हैं, ट्रांसमिशन लाइन है जो कि जैसे आप कई बार हाईवे में जाओगे ना, बड़ी बड़ी ट्रांसमिशन लाइंस लगी रहती हैं, वहाँ से फिर इलेक्ट्रिसिटी का जो आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांसमिशन होता है। फिर यहाँ पे इस बीच में यहाँ पे ट्रांसफार्मर्स होते हैं। अब ट्रांसफार्मर्स बेसिकली ये वोल्टेज बढ़ाते हैं फॉर ट्रांसमिशन। तो मतलब करंट जो है, करंट को रिड्यूस करना, करंट को रिड्यूस करना और वोल्टेज को बढ़ाना, इससे क्या होता है, इस कंडीशन में जो लॉस है, इलेक्ट्रिसिटी का लॉस है वो कम होता है। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। तो यहाँ पे क्या है कि जैसे मान लो यहाँ से जब ट्रांसमिशन हो रहा है तो यहाँ पे स्टेप अप होगा, फिर जब इसका डिस्ट्रीब्यूशन पहुँचाने की बात होगी तो वोल्टेज को रिड्यूस किया जाएगा। तो यहाँ पे दो तरीके के ट्रांसफार्मर, स्टेप अप होगा जब आप पावर से, जहाँ से पावर जनरेट हो रहा है वहाँ से आप ट्रांसमिशन स्टार्ट करो तो आप वोल्टेज बढ़ाओगे, और जब आपका जहाँ आपको लेकर जाना है इलेक्ट्रिसिटी वहाँ तक पहुँचोगे तो वोल्टेज को आप रिड्यूस करोगे, जो ओरिजिनल है वहाँ तक लेकर जाओगे। सो, जब भी एनर्जी, यहाँ पे देखो पॉइंट आप याद रखो कि जब भी एनर्जी ट्रांसफर्ड होती है एट अ हाई वोल्टेज और लोअर करंट जब यूज करती है तो यहाँ पे एनर्जी लॉस कम होता है, ठीक है। स्टडी क्या कहती है कि मतलब जनरली जो साइंस कहती है कि एनर्जी या इलेक्ट्रिसिटी लॉस जो आप कह सकते हो, जो इलेक्ट्रिसिटी लॉस है वो इलेक्ट्रिसिटी लॉस आपकी लगभग बहुत ही कम होती है। एंड यहाँ पे जैसे कई फैक्टर्स होते हैं, ज़्यादा करंट पास होने से हीट जनरेट हो सकती है, उससे भी थोड़ी इलेक्ट्रिसिटी का लॉस हो सकता है। लेकिन जब आप लोअर करंट और हाई वोल्टेज का कॉम्बिनेशन लेकर चलते हो तो जो इलेक्ट्रिसिटी का लॉस है दैट लॉस इज कंपेरेटिवली आपकी जो है वो लेस होती है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे एक पॉइंट है दैट इज ट्रांसफार्मर. ट्रांसफार्मर आपने सुना भी होगा। ट्रांसफार्मर दो तरीके के होते हैं, एक होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, एक होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। अब ये जो ट्रांसफार्मर्स होते हैं basically if you talk about, ये बेसिकली जो वोल्टेज और करंट के लेवल को इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे अगर आप स्टेप अप ट्रांसफार्मर की बात करोगे तो वोल्टेज बढ़ाएगा, स्टेप डाउन की बात करोगे तो वोल्टेज को रिड्यूस करेगा। तो यहाँ पे वोल्टेज को इंक्रीज या डिक्रीज करना, स्टेप अप या स्टेप डाउन, स्टेप अप या स्टेप डाउन, तो वोल्टेज को इंक्रीज करना या वोल्टेज को डिक्रीज करना, ये जिम्मेदारी आपकी किसकी रहती है? ये जिम्मेदारी बेसिकली ये मतलब ये आपका ट्रांसफार्मर के माध्यम से किया जा सकता है। नेक्स्ट एक पॉइंट आता है, let's see, that is the alternating current और नेक्स्ट पॉइंट जो हमें देखना है that is alternating current and direct current. तो देखो जब भी एक पॉइंट याद रखना कि जब भी आ, आप लॉन्गर डिस्टेंस के लिए अगर ट्रांसमिशन कर रहे हो तो आपको अल्टरनेटिंग करंट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। जब आप आ, जब आप लॉन्गर डिस्टेंस के लिए ट्रांसमिशन कर रहे हो तब आपको आपको अल्टरनेटिंग करंट चाहिए, और अगर आपको शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ट्रांसमिशन करना है तो आपको डायरेक्ट करंट जो है वो चाहिए। जो मैग्नेट है ये इलेक्ट्रिक फ्लो को, इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो को अफेक्ट कर सकता है, और यहाँ पे इतना अफेक्ट आपका डायरेक्ट करंट में नहीं पड़ता, आपका पड़ता है। तो ये दो पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे अल्टरनेटिंग करंट जो होता है वो अपने डायरेक्शन को चेंज भी करता रहता है, ठीक है। Current change its direction backward periodically, इसलिए इसे हम अल्टरनेटिंग करंट भी बोलते हैं, अल्टरनेटिंग करंट जो होता है। और ये जो डायरेक्ट करंट है वो सिंगल डायरेक्शन में आपका फ्लो करता रहता है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिक करंट्स के अंदर आपका बैकवर्ड फॉरवर्ड मूव करते हैं, ठीक है, बैकवर्ड बैकवर्ड फॉरवर्ड इस टाइप से मूव करते हैं। और यहाँ पे क्या है, जो डायरेक्ट करंट है वहाँ पे एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो ये कुछ फैक्ट्स याद रखना, अल्टरनेटिव करंट और डायरेक्ट करंट। तो ये देखो, ये एक फिजिक्स के अंदर आप पढ़ते हो, और कभी भी देखो न्यूज़पेपर में अगर दिया है किसी पर्पस के लिए दिया होगा, अब क्वेश्चंस बना लिए जाते हैं ऐसे साइंस, जनरल साइंस में प्रश्न बिल्कुल आपके लिए ऐसे फ्रेम होते हैं। मेंस में जो है इसमें कोई प्रश्न आपके लिए फ्रेम नहीं होता है इसमें, ये ध्यान में रखना। Let's move to the next part, where do domesticated silk worm cocoons get their wild colours from. ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा ये ये भी इसमें देखो मेंस का प्रश्न नहीं बनेगा, प्रीलिम्स का ही जनरल साइंस के अंदर ये टॉपिक आप नोट कर सकते हो। टॉपिक का नाम लिखो, that is the silk worm. यहाँ पे आप टॉपिक का नाम लिखो कि वाई, आप लिखो कि वाई, ये आप लिख सकते हो why silk worm cocoons have different colours. ठीक है, सिल्क वॉर्म कैकून के क्यों डिफरेंट कलर्स होते हैं वो फैक्टर इन्होंने बताया। ठीक है, ये टॉपिक का नाम है। अगेन जैसे अगर आप देखोगे तो ये कीड़ा है, ठीक है, ये पत्ती है, मलबेरी की पत्ती है, और इसी से मतलब इस टाइप से सिल्क बनता है। ठीक है, ये आपने कभी कई बार देखा भी होगा, इसी से सिल्क जो है वो आपका डेवलप होता है। जो सिल्क है वो सिल्क आपका जो है इसी से डेवलप होता है। अब ये सिल्क कई डिफरेंट कलर का हो सकता है, जैसे अगर आप देखोगे ये अलग अलग तरीके के कलर्स हो सकते हैं। There can be different colour, yellow और ये डिफरेंट कलर्स जो हैं वो हो सकता है। मतलब जो कैकून होता है, जैसे एक इमेज में मैं दिखाता हूँ, जैसे मान लो ये मलबेरी की लीफ है, ये अंडे है, एग है, ये ये लार्वा है, इससे फिर ये कीड़ा आता है जिससे सिल्क निकलता है, और फिर ये आपका कैकून होता है जिससे आप वो सिल्क के थ्रेड निकालते हो। ठीक है, तो ये कैकून शब्द इसके लिए इस्तेमाल होता है। अब इस ये अलग अलग डिफरेंट कलर का हो सकता है, this can be of a different colour, ये क्या है, it can be of a different colour, ये आपका अलग अलग कलर का जो है आ, आ, हो सकता है। तो यहाँ पे देखो आ, क्या पॉइंट्स हाईलाइट किए गए, स्टडी क्या कहती है वो देखते हैं। तो जो कैटरपिलर है, जो कैटरपिलर है जैसे सिल्क वॉर्म की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कई प्रकार के डिफरेंट, आप कह सकते हैं कि जो कैकून डेवलप होता है, जो अभी इमेज में मैंने दिखाया, तो डिफरेंट कलर्स हो सकते हैं। तो जैसे जो वाइल्ड जो सिल्क है, इसमें मूगा, तसर, एरी सिल्क होते हैं, अलग अलग तरीके से सिल्क आपके प्रेजेंट होते हैं, और ये अलग अलग सिल्क जो है अलग अलग स्पीसीज से आपको मिलते हैं। मॉथ, मॉथ बोलते हैं, एक इंसेक्ट टाइप ही होता है, तो मॉथ की अलग अलग स्पीसीज से अलग अलग आपको ये मिलते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल जो अलग अलग स्पीसीज हैं जिनसे ये सिल्क वॉर्म, जिन्हें हम सिल्क वॉर्म भी कहते हैं, जिनसे सिल्क आप ऑब्टेन करते हैं, जैसे एंथेरिया असामा, एंथेरिया माइलिटा, सैमिया सिंथिया, ठीक है, ये सब आपका क्या है, they are different types of moth species. फिर ये जो मॉथ है ये relatively independently of the human care, ठीक है, दे कैन सर्वाइव, आसानी से ये सर्वाइव कर सकते हैं। आपके पास ऐसे भी हैं सिल्क वॉर्म्स जो होते हैं जो कि मलबेरी जो पत्ती है जिसपे जनरली सिल्क आपके सर्वाइव करते हैं, उनके बिना भी वो रह सकते हैं। तो there can be silk worm जो मलबेरी बेस्ड हो सकते हैं and non mulberry silk worm भी आपके हो सकते हैं, ठीक है, नॉन मलबेरी सिल्क वॉर्म भी आपके like there can be, there can be there, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब यहाँ पे ये भी कहा गया कि they they can have a different colour, pink colour, flesh, pale green, deep green, बहुत सारे ऐसे अलग अलग तरीके के कलर्स जो हैं वो होगा। Like you can have brown, yellow cocoon भी आपका होगा, अलग अलग डिफरेंट कलर्स जो हैं वो डिफरेंट कलर्स हो सकते हैं। अब ये कहा गया कि अगर ये डिफरेंट कलर्स हो रहे हैं तो जैसे मैंने आपको दिखाया वो जो कैकून है उसके अलग अलग कलर्स हो सकते हैं। तो इसके पीछे कहा गया कि ये जो डिफरेंट कलर्स है it is because of the carotenoids and flavonoids. अब ये दोनों क्या है, ये एक प्रकार के पिगमेंट्स होते हैं, पिगमेंट्स होते हैं, और ये पिगमेंट्स बेसिकली जो, वो जो हैं वो किस में प्रेजेंट होती हैं, मलबेरी लीव्स पे, मलबेरी लीव्स पे जो पत्तियां हैं। तो ये जो पत्तियां हैं जैसे कैरोटेनॉइड्स या फ्लेवोनॉइड्स, ये दोनों क्या है, इसको अलग अलग कलर की कलर की आ, मतलब ये पिगमेंट जो है आ, ये पत्तियों के अंदर प्रेजेंट होंगे, कैरोटेनॉइड्स और फ्लेवोनॉइड्स। एंड डिपेंडिंग अपॉन कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट है और वो कीड़ा जो है उस पत्ती को खा रहा है तो डिफरेंट पिगमेंट जो है वो रीच कर रहा है, उसकी वजह से जो कैकून है उसके डिफरेंट कलर होंगे, ये आपको याद रखना है। And because of that you will have a different colour of silk worm. तो पत्ती है, पत्ती के अंदर पिगमेंट प्रेजेंट है जिसे हम कैरोटेनॉइड्स और फ्लेवोनॉइड्स बोलते हैं। ये पत्तियां जो हैं, इन्हीं पत्तियों को जब कंज्यूम किया जाता है तो ये पिगमेंट आपके वो कीड़ा जो सिल्क वाले में जाता है, उसके बाद ही डिफरेंट जो सिल्क प्रोड्यूस हो रहा है उनमें भी डिफरेंट कलर्स हो सकते हैं। अब जनरली ये जो कलर्स अलग अलग आ रहे हैं इसके पीछे इवोल्यूशन रिस्पॉन्सिबल है। देयर आर रिलेटेड जीन्स जिसमें म्यूटेशंस और चेंजेस हुए हैं, जिस वजह से अलग अलग ये पिगमेंट्स जो हैं वो प्रोड्यूस आपके हुए हैं। ये ये ध्यान में रखना है। तो mature caterpillars then spin out the silk protein and associated pigment into a single fibre, जो अभी हमने डायग्राम पे भी जो है वो like we have also read in diagram also, ठीक है, we have gone through the diagram also. तो डिफरेंटली कलर्ड कैकून है, uh, जो डिफरेंटली कलर्ड कैकून है they arise from mutation in the genes responsible for uptake, transport and modification of carotenoids and flavonoids. अब देखो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। अब इसमें देखो हमने ये देखा कि देखो ये पत्ती है, ठीक है, आ, ये पत्ती है, इस पत्ती से ही ये जो पत्ती है इसी से पत्ती से ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैरोटिनॉइड्स और फ्लेवोनॉइड्स कीड़े के अंदर गया, और यही कीड़े आफ्टर इवोल्यूशन अलग अलग इवोल्यूशन के माध्यम से दे ब्रिंग डिफरेंट कलर्स, और वो डिपेंड करता है म्यूटेशन ऑफ द जीन्स। तो सालों साल दर साल बहुत म्यूटेशंस हुआ काफ़ी समय तक, और धीरे धीरे ये किस तरीके से उसको ले रहे हैं पत्ती से, कैसे यूज़ कर रहे हैं, कैसे मॉडिफाई कर रहे हैं, उस बेसिस में ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो कलर्स हैं वो कलर कैकून के अंदर, कैकून के डिफरेंट कलर्स जो हैं वो विजिबल होते हैं, और उससे फिर आपको जो सिल्क है वो सिल्क डिफरेंट कलर की मिलती है। तो ये देखो मेंस में तो इसमें कोई प्रश्न नहीं आएगा, बट ऐसी इन्फॉर्मेशन क्योंकि साइंस के अंदर आपका आया है तो इसलिए थोड़ा सा ज़रूर से प्रीलिम्स में ऐसे प्रश्न बनते हैं। आज के समय में आपको ऐसे टॉपिक्स पे ध्यान देना चाहिए। येलो रेड कलर है इसके लिए वाई जीन्स रिस्पॉन्सिबल, ऐसे अलग अलग तरीके की जीन्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं। और ये जीन्स बेसिकली क्या है कि जो पत्ती से डिराइव्ड कैरोटेनॉइड्स और फ्लेवोनॉइड्स हैं उसमें मॉडिफिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन और जो भी उसमें बदलाव है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल आपका होते हैं, they are responsible for it. And उसी वजह से जो है आप कह सकते हैं डिफरेंट कलर्स भी आपके अचीव किए जाते हैं। अब इसी तरीके की एक जीन है जिसका जीन का नाम भी इन्होंने रखा है, and that is apontic genes. Apontic है like domesticated and ancestor mulberry silk moth can be interbred to produce hybrid offspring. Research जो आपकी जो हुई है, so you have a gene called as apontic like. अब देखो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, यहाँ दो शब्द मेंशन है। पहली चीज़ तो ये बोला गया कि एक ये बोला गया that is certain genes present होती हैं जिसे हम एपोंटिक शब्द बोलते हैं, ठीक है, एपोंटिक। अब देखो यहाँ पे ये भी कहा गया कि जैसे एक प्रकार का, जैसे फॉर एग्जांपल अलग अलग जो प्रोड्यूस किए जाते हैं वो प्रोड्यूस कैसे किए जा सकते हैं, किए जा सकते हैं बाय इनब्रीडिंग। इनब्रीडिंग शब्द है, ठीक है, इनब्रीडिंग। इनब्रीडिंग कैसे होता है, जैसे मान लो जैसे मान लो ये एक स्पीसीज है, इसी से एक डिराइव्ड स्पीसीज ये एस वन है, इसी से दूसरी स्पीसीज आई एस टू है, तो सेम एंसेस्टर्स हैं, इनके बीच में अगर क्रॉसिंग होगी तो ये इनब्रीडिंग कहलाएगी, it is called as inbreeding. Same है तो उनके बीच में इनब्रीडिंग होगी, और यही अगर सेम में आप करवा रहे हो तो ये सेम चीज़ फर्दर ट्रांसफर हो जाएगी। कई बार क्या होता है कि जो जीन्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं, है ना, तो सपोज करो एक में वाई जीन प्रेजेंट है और वाई जीन प्रेजेंट है और आपने इनब्रीडिंग करा के उसको आप कह सकते हैं कि नेक्स्ट जो ऑफ स्प्रिंग है उसमें ट्रांसफर कर दिया और उसमें भी सेम प्रॉपर्टी आ गई। तो यहाँ पे आपको सिंपल सी बात आपको देखनी है कि सपोज करो एस वन को किसी एस फोर से अगर क्रॉस करवा दिया जिसका इससे इनसे कोई लेना देना नहीं, तो नई जो बनेगी ऑफ स्प्रिंग आएगा उसमें बहुत सारे डिफरेंट आपके डिफरेंट आप जीन्स प्रेजेंट होंगे। लेकिन अगर इन दोनों में क्रॉसिंग आपकी होती है जो सेम एंसेस्टर से हैं, तो ये सेम जीन आगे के जनरेशन में ट्रांसफर होगी, which is responsible for the we can say which is responsible for this particular property. Suppose जैसे हमने डिस्कस किया कि एक पर्टिकुलर कलर पर्टिकुलर जीन से रिलेटेड, तो उस जीन को आप इस तरीके से ट्रांसफर कर सकते हो। तो ये कुछ फैक्ट्स जो है याद रखना है। इसमें इन्होंने एम मोरी, एम बी मैडारिन या अलग तरीके के मॉथ स्पीसीज हैं जिनकी क्रॉसिंग की जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं कलर ऑफ द ट्यूबलाइट्स। ये टॉपिक आपका क्या है, आ, ये टॉपिक भी देखो साइंस के अंदर है, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इस पर भी कोई मेंस का प्रश्न नहीं बनेगा। अब क्योंकि न्यूज़पेपर में ऐसी चीज़ें दी होती हैं तो इनको मिस नहीं करना चाहिए। पॉलिटिकल न्यूज़ हमको अच्छी लगती है, बट आप समझो कि ऐसी टॉपिक्स पे भी आपको कंफर्टेबल होना पड़ेगा। अगेन अगर आप सेशन देख रहे हैं, लाइक लाइक बटन जरूर से प्रेस करें, सेशन को शेयर जरूर से करें, और जो क्वेश्चन मैं आपको मेंस का देता हूँ उसको आप चेक करा सकते हैं। कल मैंने और भी काफ़ी सारी लगभग पचास कॉपीज़ चेक कर दी हैं, आप लोग को मिलती रहेंगी, आप अपने आंसर को सेंड करते रहिए, आपकी जिम्मेदारी है। Saurabh Pandey C S E app का लिंक नीचे दिया है, उस पर जाओ और आप लोग जो है AAKLAN Series JOIN कर सकते हैं। फाइव एम सीरीज़ मॉर्निंग में आपकी हो रही है, आज सेकेंड डे है, मैंने सेशन करा दिया है। Please go through it. Different different newspaper से जो पॉसिबल टॉपिक्स है मैं वहाँ वो आपको करवा रहा हूँ। अब बढ़िया तरीके से उनको नोट करते जाओ। प्रीलिम्स का एक रजिस्टर बना लो, उसमें इन चीज़ों को लिखते चले जाओ। कंटेंट कहीं से भी कंपेयर कर लेना, वो कंटेंट आपको कवर नहीं मिलेगा। सब एडवांस करंट अफेयर्स है जो यूपीएससी के लिए ज़रूरी है। ये वन लाइनर टाइप चीज़ें कि ये यहाँ गए प्रधानमंत्री, वहाँ गए, उस जगह गए, रास्ते का नाम क्या था, ठीक है, कहाँ पे उन्होंने पानी पिया, पानी की बोतल का नाम क्या था, इस टाइप का करंट अफेयर्स काम नहीं आता है। और इसके लिए आपको कोई सेशन अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इंटरेस्ट है ऐसे करंट अफेयर्स में, कोई भी मैगजीन उठाओ, उसमें आप पढ़ लो, या वन लाइनर टाइप जो चीज़ें होती हैं। बट यूपीएससी के लिए आपको एडवांस पार्ट पे फोकस करना पड़ेगा। तो कंप्लीट पैकेज है। अगर आप फाइव एम सीरीज देखो और हिंदू का सेशन देखो, कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। चलो let's move to the next part. Colours of the tubelights के ऊपर है। कलर्स ऑफ ट्यूबलाइट्स की देखा देखा जाए तो यहाँ पे एक जैसे why the fluorescent lamp marked six thousand five five hundred के ट्यूबलाइट्स। तो देखो जो वैल्यू सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के है, fluorescent lamp represent a parameter called related colour temperature. अब देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे पहली चीज़ तो फ्लोरेसेंट शब्द का इस्तेमाल है, ठीक है। फ्लोरेसेंट, फ्लोरेसेंट का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कोई ये चीज़ है, कोई केमिकल कुछ भी है, ऐसे लाइट इस पर पड़ेगी और फिर ये लाइट को जो है ऐसे डिस्पर्स टाइप करेगा, तो वो फ्लोरेसेंस प्रॉपर्टी इसको बोलता है। तो ट्यूबलाइट बेसिकली फ्लोरेसेंस पर बेस्ड आपका रहती है। तो जो कलर डिस्ट्रीब्यूशन है from that lamp it similar to that of a black body at that temperature. जैसे जैसे इसमें कहा गया कि जैसे कोई ब्लैक बॉडी है वो लाइट को एब्जॉर्ब जो है वो करेगी, फिर आपने सोर्स बंद कर दिया बीच में, फिर क्या होगा, ये लाइट को फर्दर छोड़ेगी, ठीक है, छोड़ेगी। तो ये एक प्रॉपर्टी होती है एक एट पर्टिकुलर टेम्परेचर। कोई भी ब्लैक बॉडी है अगर आप उसे हीट करोगे तो it can it heated emits different colours at different temperature. तो लाइक 2000 केल्विन के अंदर देखोगे रेड लाइट होगा, 4000 के अंदर येलोविश वाइट होगा, 2700 के अंदर और वार्म लाइट होगी, 6500 के अंदर कूल डे लाइट आपकी होगी, ठीक है। तो डे लाइट की तरह होगा। तो जैसे स्टेडियम देखोगे तो स्टेडियम में जनरली अगर इसका इस्तेमाल है तो वहाँ पे ये 6500 केल्विन वाली यूज़ होती है। तो यहाँ पे आप ये समझो कि कोई भी ब्लैक बॉडी अगर आप उसको हीट करते हो, और हीट कैसे, जब आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हो तो आप हीट कर रहे हो, तो कोई भी ब्लैक बॉडी अगर हीट होगी तो वो डिफरेंट कलर्स को आ, आपका डिफरेंट कलर को एमिट करेगी। 2000 केल्विन तक हीट करोगे तो ये रेड लाइट देगी, मतलब डिफरेंट कलर। तो 6500 वाला ये अगर मेंशन है तो वो क्या है, कूल डे लाइट से रिलेटेड है, कूल दिन की तरह एकदम लाइट होगा कि दिन है, जैसे क्रिकेट स्टेडियम के अंदर जो है वो होता है। तो ये थोड़ी सी जानकारी आपको होना चाहिए। अब based on the colour appearance यहाँ पे तीन टाइप्स की होती है। डे, जैसे डे लाइट वाइट 5000 के ऊपर है, वार्मथ वाइट 3300 के ऊपर है, मतलब ये हीटिंग के ऊपर निर्भर आपका कलर है। और ये भी कहा गया कि जो कलर है लाइट का वो डिपेंड करता है कि जो कोटिंग है वो किस केमिकल की है। जैसे और tri phosphorus, standard phosphorus, multi phosphorus, अलग अलग तरीके की केमिकल्स की कोटिंग भी जो होती है। जैसे स्टैंडर्ड फॉस्फोर जिसे कहते हैं, नॉट फॉस्फोरस, फॉस्फोर जो है वो ऑर्डिनरी ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किया जाता है। ट्राई फॉस्फोर कोटेड लैम्प जो है वो इनकैंडेंस जो एलईडी लाइट्स हैं उस पर यूज़ होती है। Emit yellow light similar to sunlight, ठीक है। उसके बाद मतलब ये जो नॉर्मल लैम्प है उसमें यूज़ होती है। स्टैंडर्ड जो ट्यूबलाइट है वो आपका इस लाइट में में उसमें स्टैंडर्ड जो ट्यूबलाइट्स है it's render a similar colour to day light. तो जैसे अलग अलग तरीके की जो लाइटें हैं तो वो निर्भर कैसे करती है, पहली जो ब्लैक बॉडी है उसको जो कितना हीट किया गया है अलग अलग टेम्परेचर के बेस पे एमिशन है। दूसरा जो ये केमिकल की जो कोटिंग है उस पर भी निर्भर करती है। तो ये फैक्ट्स आपको ध्यान में रखना। अगेन I am stating, इसमें कोई मेंस का प्रश्न नहीं बनेगा। ज्योग्राफी की मैपिंग का क्वेश्चन देख लो। अब देखो मैपिंग के क्वेश्चंस भी ये लोग इसी तरीके से बना रहे हैं। मैपिंग का जो क्वेश्चन है वो भी ये लोग कैसे इसी प्रकार से जो है फ्रेम कर रहे हैं, इस पर थोड़ा सा हमें देखना है। तो यहाँ पे देखो ये एक वॉल्केनो है जिसका नाम पता होना चाहिए, ज्योग्राफी की मैपिंग का प्रश्न है यहाँ पे, that is Q C Q C square volcano. ये वॉल्केनो रशिया के नदन कामचटका पेनिनसुला के अंदर अब इसका लेटेस्ट इरप्शन हुआ है। प्रश्न बिल्कुल फ्रेम होता है, ये लोग मेंस में भी ऐसे ही प्रश्न बनाते हैं। मेंस के अगर आप प्रश्न की स्टडी करोगे, जैसे फजॉर्ड वाला टॉपिक है वो मैंने पढ़ा रखा है, ठीक है, फजॉर्ड वाला टॉपिक आप देखोगे तो मैंने उसको पढ़ा रखा है, मैंने वीडियो और विद स्क्रीनशॉट भी डाला हुआ, आप लोग देख लेना, ठीक है, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो वो किसी टॉपिक से रिलेटेड था, प्रश्न बना दिया। या इस जैसे लोग पूछते हैं लेटेस्ट वॉल्केनिक इरप्शन और इस टाइप के प्रश्न भी ये लोग बनाते हैं। अब ये जैसे ऊपरी हिस्से में जो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है तो यहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन क्यों होता है, इस पर कई बार चर्चा हमारी हो चुकी है। यहाँ पे आप ये देखो कि ये वॉल्केनो लोकेटेड कहाँ पे, कामचटका पुलिस पेनिनसुला रीजन जो रशिया के नदर्न पार्ट में लोकेटेड है। अब ये जो है ये हाईएस्ट माउंटेन है साइबेरिया का, और यूरेशिया मतलब यूरोप और एशियन रीजन की बात करें। एंड यहाँ पे लाइक हंड्रेड किलोमीटर है बैरिंग सी से, एंड ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी आता है। ये कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान में रखना है। It is also part of UNESCO world heritage site. Next देखते हैं, a verdict that hampers international law obligations. Again this topic is related with polity, polity से रिलेटेड ये टॉपिक है और इसको थोड़ा सा देखते हैं। इसका थोड़ा मैं कंटेक्स्ट दे देता हूँ आपको, and then you will understand कि इसमें क्या क्या बातें जो है वो लिखी हुई हैं, क्या मेंशनड है, वो आप लोग और अच्छे से समझ पाएंगे। तो ये टॉपिक आपको क्या मेंशन करना है, ये टॉपिक आपका जो है वो पॉलिटी, बहुत टेक्निकल भी लिखा है, टेक्निकल पर ज़्यादा नहीं जाएंगे, पॉलिटी से रिलेटेड है। अब यहाँ पे पॉलिटी से रिलेटेड क्या है, यहाँ पे एक तो कंसेप्ट है ड्यूअलिज्म का, ड्यूअलिज्म एक कंसेप्ट आएगा, वो डिस्कस करेंगे। और आप इसकी हेडिंग भी डाल सकते हो, that is the domestic law versus international law, versus international law, international law. और एक और कंसेप्ट है that is most favoured nation. तो थोड़ा सा मैं वो कंटेक्स्ट देता हूँ, फिर जो इसमें लिखा हुआ है ना उसको आप आसानी से समझ पाओगे। पहला तो एक शब्द मेंशन्ड अगर आप देखो, that is most favoured nation का कंसेप्ट है। What does it mean? जैसे डब्ल्यूटीओ के अंदर ही आता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या होता है कि जैसे जो भी देश डब्ल्यूटीओ के मेंबर्स हैं, तो अगर आप आप हो, मान लो इंडिया है, इंडिया में पांच डब्ल्यूटीओ के मेंबर्स जो हैं वो व्यापार कर रहे हैं, तो आप पांचों में ऐसा डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो। तो वो पांचों में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते और अपने जो डोमेस्टिक प्लेयर है उस डोमेस्टिक प्लेयर को बहुत ज़्यादा फेवर नहीं कर सकते in comparison to the international player, जो कि जो मतलब डब्ल्यूटीओ के जो देश मेंबर्स हैं उस, तो इसे हम मोस्ट फेवर्ड नेशन बोलते हैं। मोस्ट फेवर्ड नेशन बेसिकली कि डोमेस्टिक प्लेयर और इंटरनेशनल प्लेयर में आप जो बहुत ज़्यादा या डिस्क्रिमिनेशन इस टाइप की चीज़ें नहीं कर सकते, ये मोस्ट फेवर्ड नेशन होता है। और ये भी इसका मतलब ये भी है कि एक को अगर आप कोई चीज़ दे रहे हो तो चार पांच जो सिमिलर पोजीशंस पे उनको भी आपको सेम मान लो जो भी पॉलिसी है उसके बेनिफिट्स आपको देने पड़ेंगे। ये डब्ल्यूटीओ का मोस्ट फेवर्ड नेशन का प्रिंसिपल है। दूसरा कहता है डोमेस्टिक लॉ। डोमेस्टिक लॉ के कंटेक्स्ट में जैसे इसमें क्या मेंशन है इसको देखो समझो। हमने डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट कई देशों के साथ साइन किया है, जैसे यूरोप के कई देशों के साथ हमारा आपका डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट है। जैसे इसका मतलब क्या हुआ कि अगर वो किसी पर्पस के लिए वहाँ टैक्स उन्होंने दे रखा है तो सेम चीज़ के लिए भारत में आके मान लो वो उनको टैक्स नहीं देना है, उनको जो है वो टैक्स नहीं देना है, तो उसे हम डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट कहते हैं। अगर किसी चीज़ के लिए एक अमाउंट के लिए उन्होंने यहाँ टैक्सेशन दे रखा है तो जिसके साथ हमने ट्रीटी किया तो वो सेम टैक्स वहाँ पे उनको नहीं देना पड़ेगा, ये चीज़ होती है। अब पॉइंट ये है कि जब हमने डीटीए साइन किया है तो वो as per the most favoured nation principle, suppose करो ओईसीडी के ओईसीडी के साथ ओईसीडी एक ग्रुपिंग है, उनके मेंबर्स के साथ हमने डीटीए साइन कर लिया। अब साइन करने के बाद जो बेनिफिट है वो बेनिफिट ओईसीडी के डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट के जो बेनिफिट है सबको मिलेगा, सबको मिलेगा as per the principle of most favoured nation वाले प्रिंसिपल है। तो हमने साइन कर लिया और एग्रीमेंट भी साइन कर लिया तो सभी को मिलेगा। अब पॉइंट क्या अराइज होता है, पॉइंट ध्यान समझना इसमें कि जो बेनिफिट है, अगर बात किया जाए जो बेनिफिट है वो बेनिफिट मिलेगा तो, बट वो बेनिफिट क्या बेसिस क्या होगा? क्या बेनिफिट का जो बेसिस है वो सिर्फ एग्रीमेंट साइन करना है कि आपने double taxation avoidance agreement sign कर लिया, बेनिफिट आपको मिल गया, या फिर एग्रीमेंट साइन करने के बाद आपके देश का जो लॉ है जैसे इनकम टैक्स एक्ट है उसमें आपने चेंज करके नोटिफाई कर दिया कि ये ये देश हैं, इनके साथ हमारा ये ये साइन है, अब इनको जो है ये बेनिफिट ये बेनिफिट मिल सकता है, तब लागू होगा। तो डोमेस्टिक लॉ में जब तक आप बदलाव नहीं करोगे, है ना, बदलाव नहीं करोगे तब तक इंटरनेशनल एग्रीमेंट भी इम्प्लीमेंट नहीं होगा। इसी को कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ डुअलिज्म, लॉ के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ये एक चीज़ जो है कही गई है। तो जैसे अब ये यही इसी पर ये आर्टिकल भी इसी से आपका रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ तक आई होप आप लोगों को क्लियर होगा। तो यहाँ पे कहा गया कि जैसे कहा गया कि कोई भी फॉरेन प्लेयर है, अब उनके मन में बहुत अनसर्टेनिटी रहती है। ये कई बार स्पॉन्सर्ड आर्टिकल भी होते हैं, मतलब इसमें कोर्ट के जजमेंट को बहुत ज़्यादा गलत बताया गया कि डोमेस्टिक लॉ की क्या जरूरत है। चलो वो हम नहीं देखते, बट जो आर्गूमेंट है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे कहा गया कि अनसर्टेनिटी इन टैक्सेशन मेजर्स, मतलब पॉलिसी में अगर अनसर्टेनिटी होगी तो एक बड़ा फैक्टर रहता है। अब इसमें एक केस है जिसमें Nestle and Steria deserve to be seen in this light, ये केस है, उसको देखना जरूरी है। यहाँ पे न्यू दिल्ली वर्सेस नेस्ले का केस है, उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें कही हैं एंड वो वही जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि कोर्ट ने इस बात को कहा है कि ये चीज़ लागू कुछ देशों पे नहीं होगा because those countries were not part of जिनके साथ हमने एग्रीमेंट साइन किया। दूसरा ये भी कहा गया कि जो इनकम टैक्स एक्ट में चेंजेस करने चाहिए थे और नोटिफाई करना चाहिए था, वो नोटिफाई नहीं हुआ है, इसलिए उसके बेनिफिट को इन देशों को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। ये बात आपकी कही गई है। तो अब यहाँ पे कहा गया कि ये क्रिटिकल क्वेश्चन ये है कि most favoured nation clause in tax treaty such as double taxation avoidance, मैंने एक्सप्लेन किया कैसे। उसके बाद ये क्या इसको हमें फॉरवर्ड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। फिर क्या एक तरफ आपका मोस्ट फेवर्ड नेशन का प्रिंसिपल, एक तरफ एग्रीमेंट है और एक तरफ आपके देश का खुद का लॉ है, like section 90 of the income tax act. तो बिना इसको चेंज किए हुए क्या वो बेनिफिट इन देशों को ट्रांसफर किया जा सकता है? जैसे मान लो ये नीदरलैंड, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, इनको क्या ट्रांसमिट किया जा सकता है क्या? कोर्ट ने ये भी कहा है कि कोर्ट ने ये भी कहा है कि <clears throat> ये भी कहा कि जिस समय एग्रीमेंट साइन किया गया था वो इसका हिस्सा नहीं थे, इसलिए इनको बेनिफिट नहीं मिलेगा, ये भी आर्गूमेंट दिया। इसमें एक टर्म और भी मेंशन है, विदहोल्ड टैक्स। विदहोल्ड टैक्स यहाँ कहीं दिख रहा होगा आपको, विदहोल्ड टैक्स एक मेंशन है, टेन परसेंट विदहोल्ड टैक्स। अब ये भी प्रीलिम्स में बन सकता है, what do you mean by withholding tax. Withholding tax का मतलब क्या है कि मान लो कोई कंपनी है वो हमारे देश के अंदर आ, खर्चा कर रही है, ठीक है, और आ, है ना, like for example tax on the dividend, यहाँ ध्यान रखना विदहोल्डिंग टैक्स का मतलब tax on the dividend paid by Indian entities of foreign companies, Indian entity of foreign, मतलब कोई फॉरेन कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव हमारे देश के अंदर है, उसके द्वारा पेड टैक्स जो प्रॉफिट है उस पर जो पेड टैक्स है to the resident of the Netherland, France and Switzerland, मतलब कोई भी जो देश है, मतलब यहाँ पे for example tax on the dividend, tax on the dividend paid by the Indian entity of the foreign company to the resident of the Netherland, France and Switzerland. तो मतलब कोई फॉरेन एंटिटी हमारे देश में है सपोज करो, तो वो अपने जो देश हैं उसमें मान लो इसमें एग्जांपल नीदरलैंड, फ्रांस और स्विट्जरलैंड का केस दिया गया, उसमें जो टैक्स वो पे करेंगे, टैक्स ऑन डिविडेंड जो वो पे करेंगे उसे हम विदहोल्डिंग टैक्स जो है बोलेंगे, ठीक है। जैसे मान लो कोई कंपनी आई हमारे देश के अंदर, उस आ, उसने इतना प्रॉफिट रखा, तो सर्टेन परसेंटेज जो है उसका जो टैक्स वो पे करेंगे अपने देश के अंदर, उसे विदहोल्डिंग टैक्स जो है बोलेंगे। मतलब उतने अमाउंट का जो टैक्स है वो थोड़ा सा बचा के रखना है, ठीक है। यही कुछ बातें इसमें मेंशन है, पीडीएफ में आपसे शेयर कर दूंगा। अब यहाँ पे एक कंसेप्ट है that is the formal dualism. तो यहाँ फॉर्मल एक कंसेप्ट है that is the formal dualism. Supreme Court has moved away from this principle towards the monist tradition of incorporating international law in the domestic legal regime if it is not explicitly incorporated, providing the international law is not inconsistent with the domestic law. देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे देखो एक चीज़ ये बात बोली गई है कि ऑथर का ये कहना है कि हम ऐसा नहीं कर सकते कि इंटरनेशनल लॉ कह रहा है कि आपको इनको डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस जो है एग्रीमेंट साइन किया है, तो इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग वो टैक्स अवॉइडेंस ध्यान रखना है। फिर मोस्ट फेवर्ड नेशन वाला प्रिंसिपल है, तो ये सब इंटरनेशनल लॉ का हिस्सा है और आपका डोमेस्टिक लॉ डिफरेंट हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आपके देश के अंदर अनसर्टेनिटी आती है। तो जुडिशियल सिस्टम में जो कहा गया कि जुडिशियल सिस्टम में बिकॉज ऑफ द ग्लोबलाइजेशन जो इम्पैक्ट, इसी पर मेंस का प्रश्न मैंने आज का आपको बनाया कि जो ग्लोबलाइजेशन है जिसमें विश्व एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, अलग अलग कंपनीज अलग अलग देशों में अलग अलग जगह पे खर्चा करती हैं, इन्वेस्ट करती हैं, अपनी कंपनी स्टैब्लिश करती हैं, ठीक है, मल्टीनेशनल जो कंपनीज है, ये ग्लोबलाइजेशन की वजह से है, उस उन पे इंटरनेशनल लॉ भी इसकी वजह से लागू हो रहा है और साथ में आपके डोमेस्टिक लॉ भी लागू हो रहा है। तो इस वजह से हमारा जुडिशियल सिस्टम भी भी काफ़ी अफेक्ट होगा। अब जुडिशरी के पास चैलेंज क्या है कि डोमेस्टिक लॉ को प्रायोरिटी में रखें, इंटरनेशनल लॉ को प्रायोरिटी में रखें। तो कहा क्या गया कि आपको इंटरनेशनल जो एग्रीमेंट है, लॉज हैं, उसके साथ कंसोनेंस में आपको डोमेस्टिक लॉ को लेकर चलना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका जो है बन जाएगा। अदरवाइज फिर क्या होगा कि हमें कई प्रकार के चैलेंजेस फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कंपेटेबिलिटी के प्रिजम्पशन या कंसिस्टेंसी या कंपेटेबिलिटी की चीज़ फॉलो करनी है। इट मीन्स व्हाट कि डोमेस्टिक लॉ और इंटरनेशनल लॉ के बीच में आपका प्रॉपर कंपेटेबिलिटी और कंसिस्टेंसी बनी होनी चाहिए। तो इससे फर्दर जैसे एक सर्टेनिटी बनी रहेगी देशों के बीच में, जैसे एक जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनके मन में भी कोई दुविधा नहीं होगी, वो भी ये नहीं सोचेंगे कि यार अभी ये लॉ चल रहा है, बाद में पता चल रहा कुछ और चल रहा हो, ऐसी कोई स्थिति उनके जो है वो नहीं बनेगी। नेक्स्ट देखते हैं, ये भूटान और भूटान की बात करें, इंडिया भूटान रिलेशन पे आईआर का टॉपिक है, इस पर हमने काफ़ी चर्चा कर रखी है, कल ही डिस्कस किया था। तो इंडिया और भूटान की बात की जाए, ठीक है, कल मैंने एक्सप्लेन भी किया था बहुत सारी चीज़ें, तो इसके कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, सारे पॉइंट्स एक लाइन में दे रखे हैं। आईआर का टॉपिक है, इंटरनेशनल रिलेशन का टॉपिक है, तो इसमें कुछ बेसिक पॉइंट्स ध्यान में रखना है, ठीक है। आईआर का टॉपिक, अगेन सेशन अगर आप देख रहे हैं लाइक बटन में कंजूसी ना करें और शेयर जरूर से करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। अब देखो अभी दोनों देशों ने किस पे फोकस किया है कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर और कनेक्टिविटी जो है वो डेवलप करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे और कनेक्टिविटी जो है वो डेवलप करेंगे। तो कल भी मैंने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के हम लोगों ने डिस्कशन भी किया है। तो जैसे Kokrajhar Gelephu rail link develop करना जो कि भूटान को असम से कनेक्ट करेगा, और फिर भूटान टू वेस्ट बंगाल का रेल लिंक, इस पर बातचीत आपकी हो रही है। भूटान बांग्लादेश जो ट्रेड है उसको फैसिलिटेट करने के लिए भी कनेक्टिविटी पर हम जो है वो फोकस कर रहे हैं, और इंटीग्रेटेड जो चेक पॉइंट्स है वो डेवलप कर रहे हैं, इस पर भी हमने फोकस किया है। इस ये इस पर भी हमने फोकस जो है वो किया है। सो वेस्ट बंगाल और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, भूटान का सदर्न रीजन, और फिर एक कुछ एक डिस्ट्रिक्ट है इनका, और जोंगखाग करके जो डिस्ट्रिक्ट है, तो ये सब, और बांग्लादेश का नदर्न पार्ट है, इनके बीच में कनेक्टिविटी प्रॉपर इस्टेब्लिश जो है वो करना है। और अभी फ़िलहाल कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के बाद भूटान की इकोनॉमी बहुत अधिक निर्भर करती है टूरिज़्म पे, और दूसरा आपका जो हाइड्रो पावर है, जो इलेक्ट्रिसिटी ये लोग प्रोड्यूस करते हैं उस पर निर्भर करती है। तो इंडिया तो मार्केट है ही, और अगर ये कनेक्टिविटी होगी तो बांग्लादेश से भी लोग वहाँ जाने लग जाएंगे, ठीक है, बट इलीगल तरीके से ना जाएं, ये देखना पड़ेगा। तो ये ये है तो एक आ, ये पॉइंट है। फिर उसके बाद क्या है कि कुछ स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी भूटान के सदर्न बॉर्डर रीजन में प्रपोज्ड है, एयरपोर्ट भी बनाया आपका जो है वो जा रहा है। अब इसके बाद भूटान और बांग्लादेश के बीच में प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन किया है। तो अगर ये ट्रेड एग्रीमेंट ये सारा साइन किया है तो बांग्लादेश के प्रोडक्ट भूटान के में जाना, भूटान के प्रोडक्ट बांग्लादेश में जाना, भूटान में बांग्लादेश से लोग जो टूरिस्ट है वो जाना, इलेक्ट्रिसिटी सेल करना बांग्लादेश को, ये सब कुछ कनेक्टिविटी के माध्यम से ही हो पाएगा। तो कनेक्टिविटी और इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडिया भूटान ने बहुत अधिक अभी जो है आपका फोकस जो है किया, खासतौर से एनर्जी एक्सचेंज की बात किया जाए तो बहुत अधिक जो है वो आपका फोकस किया गया है। तो इससे हमें बेनिफिट भी होगा कि जैसे एक कनेक्टिविटी एक तरफ बांग्लादेश, एक तरफ भूटान, हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, इस रीजन के डेवलपमेंट में कनेक्टिविटी बहुत हेल्पफुल रही। चाइना ने बहुत प्रयास किया है जिसमें एक तरफ तो म्यांमार पे उसका पूरा कंट्रोल है, तो उधर हम कनेक्टिविटी में अभी हमें समय लगेगा, तो जब तक ये सब चल रहा है तब तक हम भूटान और बांग्लादेश इनके बीच में अच्छी कनेक्टिविटी एक प्रकार से डेवलप जो है वो कर कर सकते हैं और एक एक सब रीजनल हब टाइप जो है वो डेवलप हम कर सकते हैं। ये हम ये लाइन आप याद रखो कि हम एक सब रीजनल हब बना सकते हैं, ठीक है, सब रीजनल हब, ये पॉइंट याद रखो, we can develop sub regional hub जैसी चीज़ें जो है वो हम डेवलप कर सकते हैं, we can develop sub regional hubs. तो ये भी इम्पोर्टेंट है। फिर पाकिस्तान और म्यांमार का पॉइंट है कि इन, इनके साथ कनेक्टिविटी अभी इतना सही है नहीं है और पॉसिबल नहीं जो सिचुएशन है। फिर कन्फ्लिक्ट की स्थिति है और जिस तरीके से एंटी ग्लोबलाइजेशन की तरफ चीज़ें जा रही हैं, एंटी ग्लोबलाइजेशन की तरफ क्या हो गया, ग्लोबलाइजेशन क्या है, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, डिफरेंट इकोनॉमिक्स के बीच में जो इंटीग्रेशन है वो आपका ग्लोबलाइजेशन होता है। तो यहाँ पे एक तो जियोपॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट है और एंटी ग्लोबलाइजेशन जो ट्रेंड्स हैं, तो यहाँ इसके माध्यम से क्योंकि एंटी ग्लोबलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं तो इट मीन्स व्हाट कि जो बड़ी बड़ी रीजनल ग्रुपिंग्स हैं, बड़ी बड़ी जो ग्रुपिंग्स हैं उस पर फोकस ना होकर सब रीजनल ग्रुपिंग्स पे फोकस होगा और वहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट की जाएगी। तो इस वजह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, India Bhutan, India Bangladesh, Bhutan India Bangladesh, और फिर इसमें छोटे छोटे देश और ऐड जो है वो करना। अगेन चाइना ने भी अपना जो पुश रखा है साउथ एशियन ट्रेड से रिलेटेड, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से रिलेटेड, और ये like Bhutan China boundary agreement अभी चल रहा है। और देखो भूटान बहुत इम्पॉर्टेंट है इंडिया के लिए और सिलीगुड़ी कॉरिडोर के बहुत क्लोज भी है। चाइना कह रहा है कि आप और हमारे बीच में जो भी बॉर्डर डिस्प्यूट है उसको दूर करते हैं, कुछ जगह हम आपको दे देते हैं, स्वैपिंग कर लेते हैं, इस टाइप का चाइना और भूटान का चल रहा है। तो इंडिया के लिए स्ट्रेटजिक डिसएडवांटेज भी हो जाएगा कि अगर भूटान पूरे तरीके से चाइना की तरफ चला गया। ऑल दो भूटान को इस चीज़ का पता है कि अगर वो बहुत चाइना क्लोज किया तो बाद में वो उसको सपना आएगा और उसको आएगा बोलेगा यार हम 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 भूटान हमारा हिस्सा था और इसमें हमने हमारे जो एक राजा थे वो चाउमीन खाते थे और उस चाउमीन के मसाले जो है हमारे यहाँ पाए जाते थे, इसलिए भूटान हमारा है। तो कुछ भी लॉजिक लगा के वो अपना देश बना के डिस्प्यूट कर देंगे, बोले डिस्प्यूटेड है। तो ये जो है <laughs> मतलब ऐसी स्थिति से भूटान भी अवगत है। तिब्बत ऑलरेडी कब्जा कर रखा, ताइवान पे रहता ही है, तो भूटान इतना ज़्यादा क्लोज तो नहीं जाएगा, लेकिन हाँ अगर कुछ लेवल पे एग्रीमेंट हो जाए और काफ़ी क्लोज आ जाए भूटान के, चाइना ऑलरेडी है भी, तो वो इंडिया के लिए बहुत ह्यूज स्ट्रेटजिक डिसएडवांटेज जो है होगा। चलो क्वेश्चन देख लो, explain the impact of globalisation in Indian judicial system, दस नंबर पे लिखना है। कुछ पॉइंट्स मैंने आपको एक्सप्लेन किया, खुद पॉइंट्स कुछ आप क्रिएट करके लिखें अपने आंसर। आप Saurabh Pandey C S E app में अगर आपको अपना आंसर चेक कराना है तो AAKLAN Series आपको ज्वाइन करना है और ये ऐप के अंदर AAKLAN Series ज्वाइन करके और फिर आप अपना आंसर इवेलुएट करा सकते हैं। एग्रीकल्चर ऑप्शनल के लिए भी क्लासेस चल रही हैं, प्लीज़ इसको ज़रूर से ज्वाइन करें। Saurabh Pandey C S E app के अंदर ये ऑप्शनल की क्लासेस भी चल रहे हैं, अभी थर्टी परसेंट ऑफ भी इसमें चल रहा है। तो ये AAKLAN Series है और ये टेस्ट आपको मिस नहीं करना है, एडवांस करंट अफेयर्स पे टेस्ट है, Prelims टेस्ट है, फिफ्टी टेस्ट है, इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा और सफिशिएंट इंक्रीज होगा, ठीक है। तो Prelims test series जो है एडवांस करंट अफेयर्स पे ये आ, आपका बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप चौबीस की तैयारी करें। टोटल फिफ्टी टेस्ट है, इट मीन्स अराउंड two thousand five hundred से थ्री थाउजेंड टॉपिक्स होंगे। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसकी मैं बुकलेट और बुकलेट बना के भी आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा।
अपने आंसर को अगर आप इवेलुएट नहीं भी कराना चाहते हैं फिर भी आप अपने आंसर को लिख के इस ग्रुप में ज़रूर से सेंड करें। तो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आज थोड़ा लेट हो गया और वीडियो डालने में, क्योंकि काफ़ी सारा कंटेंट आता है और इसको पढ़ने में कई बार समय लग जाता है, स्लाइड बनाना, रिकॉर्ड करना और फिर आपको सेशन देना, ठीक है। बट आप लोग अपना प्रिपरेशन करते रहो, फाइव एम सीरीज़ को मिस ना करें। Thank you everyone, thank you.